पुस्तक का नाम जीवन जीने की कला भाग दो। लेखक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। ऑडियो फाइव। अहंकार में घाटा ही घाटा। स्व का विकृत बोध अहंकार। जो व्यक्ति जीवन की साधना सीख लेता है, वही आत्मविकास के उच्चतम सोपान पर चढ़ने में सफल हो पाता है। जो जीवन को साध न पाया, उसकी बुद्धि, धन, साधन सब निरर्थक ही रहे। जीवन लक्ष्य की प्राप्ति में अहंकार एक दैत्याकार शत्रु है। यही मन की विकारों को जन्म देता है। यही हमारी प्रगति पथ में पर्वत जैसे विशाल अवरोध खड़े कर देता है। स्व के विकृत बोध को ही अहंकार कहते हैं। वह आत्म तत्व से न जुड़कर भौतिक संपदाओं के साथ जुड़ा होता है। दूसरों की तुलना में अपने को विशिष्ट मान बैठने पर अहमता की उत्पत्ति होती है। बलिष्ठता, सुंदरता, संपन्नता, पद, अधिकार आदि उसके कारण हो सकते हैं। कई बार भ्रम भी उसका निमित्त बन जाता है। जाति पाति के आधार पर कई अपने को ऊँचा मानते हैं। इस आधार पर दूसरे नीच या हेय प्रतीत होने लगते हैं और अहंकार जड़ जमा लेता है। दूसरों को हेय मानने की प्रवृत्ति। अपनी अहमता प्रकारांतर से दूसरों को हेय या हीन मानने लगती है। अपनी मान्यताओं को दूसरों को गले उतारने के लिए वह अपने साधनों का उद्दत प्रयोग करती है, ताकि उनकी ओर अन्यान्यों का ध्यान आकर्षित हो। वे उसे देखें, समझें और बड़प्पन स्वीकार करें। प्रकार की स्वीकृति तभी बन पड़ती है जब उसका प्रत्यक्ष प्रमाण मिले। साधारण स्थिति बनी रहने पर तो ध्यान उस ओर जाता नहीं, इसलिए कुछ न कुछ उद्दत आचरण अहंकारी को करना पड़ता है। अन्यथा दूसरे क्यों डरें, क्यों गिड़गिड़ाएँ, क्यों ललचाएँ? अहंकार इस हेतु उद्दत आत्म प्रदर्शन किए बिना नहीं रहता। कुछ नहीं तो आत्मश्लाघा सहित अपना बखान स्वयं ही करने लगता है। ऐसी घटनाओं का सच्चा झूठ वर्णन करता है जिससे उसकी छाप सुनने वालों पर पड़े और समीपवर्ती उसका लोहा मानने के लिए बाधित हो। जिसने उनकी महत्ता स्वीकारने में उपेक्षा दिखाई, उसे अपना शत्रु तक मानने लगता है।
इसका बदला वह नीचा दिखाने का अवसर ढूंढ कर करता है। जो हाँ में हाँ न मिलाए, जी हुजूरी न करे, उसके साथ वह ऐसा व्यवहार करता है, ऐसी चाल चलता है जिससे उसे तिलमिलाने का दंड भुगतना पड़े। अहंकारी के पास स्नेह सौजन्य नहीं रहता। सज्जनता, विनम्रशीलता, नम्रता का तो अस्तित्व ही नहीं रहता। अहंकार अनर्थ का मूल। अहंकार का नाश करने में मनुष्य को सर्वप्रथम तत्पर होना चाहिए, क्योंकि यही सारे अनर्थों का मूल है। ध्वंस, दुख और विनाश के ही परिणाम इससे प्राप्त होते हैं। रावण की शक्ति का कुछ ठिकाना न था। कंस का बल और पराक्रम जगत विख्यात है। दुर्योधन, शिशुपाल, नेपोलियन, हिटलर की शक्तियों के आगे संसार झुकता था, किंतु उनका अहंकार ही उनको खो गया। व्यक्ति को पतन की ओर ले जाने में अहंकार का हाथ रहता है। अभिमानी के प्रति सर्वसाधारण की मान्यता पाखंडी जैसी बन जाती है। उसके साथ सहयोग करना तो दूर, संपर्क करने वालों में से हर एक की इच्छा होती है कि इस बला से जितनी दूर रहा जाए उतना ही अच्छा। न उसका कोई हितैषी रहता है, न मित्र, न घनिष्ठ। मात्र चापलूस ही उसकी हाँ में हाँ मिलाकर उल्लू बनाते हैं और साथ ही अपना कोई अनुचित स्वार्थ सिद्ध करते रहते हैं। उनकी पटरी ऐसे ही लोगों के साथ बैठती है, बार बार ठगे जाते हैं। फिर भी अन्यत्र कहीं सहारा न मिलने के कारण ऐसे ही चाटुकारों के पास जा पहुँचते हैं और प्रकारांतर से उन्हें रिश्वत देते या उनसे ठगे जाते रहे हैं। अहंकार एक भ्रांति। अहंकार एक भ्रांति है जो आत्म प्रदर्शन के लिए पग पग पर पाखंड रचने के लिए प्रेरित करती है, जिनमें वस्तुतः कुछ विशेषता होती है, जो वास्तव में साधन संपन्न, गुणवान एवं वरिष्ठ होते हैं, उनमें सज्जनता भी सहज ही साथ रहती है। सज्जनता का पहला लक्षण है नम्रता, शिष्टता। दूसरा गुण है हर किसी को यथोचित सम्मान प्रदान करना। जिनमें इनमें से एक भी गुण न हो, उनकी गणना दुर्जनों में होती है।
मानवीय गरिमा की दृष्टि से उसे गया गुजरा माना जाता है। इस तथ्य से जो अवगत हैं, उसी को यथार्थवादी या बुद्धिमान कहा जाता है। इसलिए सज्जन अपने में उन तीनों ही विशेषताओं को समुचित मात्रा में अपनाए रहकर अपना दृष्टिकोण और स्वभाव
उसी सांचे में।
ढाल लेते हैं। उन्हें अभिमान आत्मघात जैसा प्रतीत होता है और उससे बचे रहने का सतर्कता पूर्वक प्रयत्न करते हैं। आत्मनिरीक्षण करते हुए पैनी दृष्टि से यह जांचते रहते हैं कि कहीं अहंकार ने व्यक्तित्व के किसी पक्ष में डेरा डालना तो आरंभ नहीं कर दिया। यदि किसी मात्रा में ऐसा हो रहा होता है तो वे उसे हटाने के लिए पूरी शक्ति से उसमें प्रयत्न करते हैं। होटलों और क्लबों में ऐसे लोगों की घुसपैठ होती है। दावत देने, सैर सपाटे पर निकलने के पीछे उनकी मंशा यही होती है कि दूसरे लोग समझें कि यह सामान्य नहीं, असामान्य स्तर के हैं। फ़ोटो छपाने की ललक ऐसे ही लोगों की होती है। अपनी कृतियों का बड़ा चढ़ाकर ढिंडोरा पीटने, पिटवाने के बिना उन्हें चैन नहीं पड़ता। अहंकार का जाल जंजाल ऐसा है, जिसमें फंस जाने वाला अपनी वास्तविक शक्तियों का इस प्रकार उद्दत प्रयोग करता है कि निरंतर घाटा पड़ता ही चले। जो कुछ पास में था, उसका सदुपयोग करके कुछ बना और बढ़ाया जा सकता था। वह आत्म प्रदर्शन के कुचक्र में ही बर्बाद हो जाता है। अहंकारी हर दृष्टि से घाटा ही घाटा उठाता है। जिस प्रकार दर्पण में देखकर चेहरे की गंदगी साफ़ कर ली जाती है, उसी प्रकार आत्मनिरीक्षण द्वारा अपने चिंतन और व्यवहार का निरीक्षण, परीक्षण करके यह देखना चाहिए कि स्वभाव में अहमन्यता के दुर्गुण का समावेश तो नहीं होने लगा। नम्रता, शिष्टता और सज्जनता का स्तर घटने तो नहीं लगा। प्रदर्शन की ललक ने अंतराल में अड्डा जमाना तो आरंभ नहीं कर दिया। यदि ऐसा हो तो उचित यही है कि समय रहते आत्मशोधन कर लिया जाए। अहंकार की वृद्धि के साथ मनुष्य का पतन आरंभ हो जाता है।
और अभिमान की पराकाष्ठा सर्वनाश करके ही छोड़ती है। रावण जब अभिमान से बुरी तरह ग्रस्त हो गया तो उसने अमानवीय अमर्यादित कृत्य शुरू कर दिए तो वह अपने कुटुंब के साथ विनाश को प्राप्त हुआ। अभिमानी दक्ष प्रजापति ने महादेव शिव के साथ, जो उसके दामाद भी थे, विरोध ठान लिया। अभिमान प्रकट करने तथा उन्हें अपमानित करने के लिए विशाल यज्ञ रचा और शिवजी को निमंत्रण नहीं भेजा। सती के पितृगृह में बिना बुलाए चले जाने पर उनका अपमान किया और सती क्रुद्ध हो यज्ञाग्नि में जल मरी। अंत में दक्ष की बुरी दशा हुई। दान का अभिमान करने वाला राजा बलि पतित हुआ। तब के अभिमानी दुर्वासा ने निर्दोष अम्बरीश को शाप दे दिया, किंतु उनका मूल्य उन्हें ही चुकाना पड़ा और क्षमा मांगनी पड़ी।